तो चलिए बच्चों, अब हमने ज्वाइंट्स को खत्म कर लिया है, आगे हम पढ़ते हैं बच्चे बोन से रिलेटेड डिजीज के बारे में। क्लियर है बात बच्चों? तो आइए हम क्या करने जा रहे हैं बच्चे, स्केलेटल सिस्टम से रिलेटेड, जो हमारा स्केलेटन है उससे रिलेटेड डिजीज को पढ़ने जा रहे हैं बच्चे। तो हेडिंग अपना रहेगा बोन डिसऑर्डर। क्या रहेगा रे बच्चे? Bone disorder. क्लियर बात है बच्चों? अब हमारे सिलेबस के हिसाब से बच्चे जो डिजीज अपने को पढ़ना है, डिजीज वाला चैप्टर है क्लास ट्वेल्थ के अंदर, चैप्टर का नाम है ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज। तो वहां पे बच्चे हम <coughs> डिजीज को बहुत ही डिटेल में पढ़ने वाले हैं। यहाँ जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है बच्चे उस डिजीज पे चर्चा करते हैं। चलिए बच्चे, तो बोन डिसऑर्डर के अंदर अपने को दो बीमारी के बारे में पढ़ना है बच्चे। पहले का नाम है अर्थराइटिस। अर्थराइटिस, अरे क्लियर बात है भाइयों? तो पहले डिसऑर्डर का क्या नाम है? अर्थराइटिस। बच्चे चलिए पहले अर्थराइटिस के बारे में बात करते हैं। जब भी एग्जामिनर आपसे पूछे कि अर्थराइटिस क्या है तो आप बोलिएगा कि भाई साहब ये एक डिजीज है। क्या है? डिसीज। अरे बीमारी है, हमारे कंफर्ट खत्म हो जाता है बच्चे इसमें से, आप क्लियरिटी से समझ सकते हो, डिसीज। अरे क्लियर बात है। तो बोला क्या बच्चे, अर्थराइटिस होता कैसे है? तो बोला कि भाई साहब इन्फ्लामेशन के कारण हो जाता है। किसके कारण बच्चों? इन्फ्लामेशन के कारण। जरा सुनिएगा, ये इन्फ्लामेशन होना बच्चे, ये हमारा, ये मैमल्स का फीचर है, ये वर्टिब्रेट्स का फीचर है। क्लियर बात है बच्चों? तो बात किया जाए कि ये जो अर्थराइटिस है एक डिजीज है बच्चे। अर्थराइटिस ना मेनली तीन तरह के होते हैं। कितने तरह के होंगे बच्चों? तीन तरह के बच्चे, तीन तरह के अर्थराइटिस होते हैं। जरा बात को समझिएगा। पहले को बोलते हैं बच्चे रूमेटॉइड अर्थराइटिस। क्या नाम होता है? रूमेटॉइड। क्या नाम होता है बच्चे? Rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis. और दूसरा जो है बच्चे उसको हम लोग बोलते हैं ऑस्टियो अर्थराइटिस। क्या बोलेंगे? Osteo arthritis. क्लियर बात है बच्चों? तीसरा है उसको बोलते हैं गाउट, या फिर बोल देंगे बच्चे गाउटी अर्थराइटिस। तो बच्चे अर्थराइटिस कितने तरह के हो गए? तीन तरह के। जरा सुनिएगा बच्चों, सबके बारे में एक्सप्लेन करता हूं मैं आपको। बच्चे सबसे पहला क्या है, ये जो हमारा थंब वाला देख रहे हैं जगह, बच्चे इसमें हाथ के अंदर ज्यादातर देखा गया है कि कौन सा अर्थराइटिस हो, रूमेटॉइड अर्थराइटिस। क्लियर बात है बच्चों। और जो घुटना है हमारा, नी है बच्चे, नी के पास देखा गया कौन सा अर्थराइटिस होता है, ऑस्टियो अर्थराइटिस। क्लियर बात। और बच्चे एंकल के पास जो अर्थराइटिस ज्यादातर देखा गया है उसका क्या नाम होता है बच्चे, गाउट या फिर बोलते हैं गाउटी अर्थराइटिस। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि रूमेटॉइड अर्थराइटिस बॉडी में कहीं दूसरी जगह नहीं हो सकता है। मैं आपसे ये कह रहा हूं कि रूमेटॉइड अर्थराइटिस ज्यादातर कहां होता है बच्चे, हाथ वाले रीजन में। अरे क्लियर बात है बच्चे। रूमेटॉइड अर्थराइटिस की खास बात यह होती है कि अगर मान के चलिए इस तरफ इन्फ्लामेशन हुआ तो बच्चे दूसरी तरफ भी आपको क्या देखने को मिलेगा, इन्फ्लामेशन। अरे क्लियर बात समझ में आ रही है बच्चों। तो ये ज्यादातर हाथ में होता है, ऑस्टियो अर्थराइटिस ज्यादातर नी में होता है, और बच्चे गाउटी अर्थराइटिस कहां होता है, एंकल के पास। जरा सुनिएगा ध्यान से बच्चों, होता क्या है कि डिजीज से बचने के लिए हमारे बॉडी का एक डिफेंस मैकेनिज्म है, डिफेंस सिस्टम है, जिसको हम बोलते हैं बच्चे इम्यून सिस्टम। जैसे इंडिया के पास कोई बॉर्डर के अंदर ना आ जाए बच्चों तो बीएसएफ है, उसका खुद का एक डिफेंस सिस्टम है। उसी तरह से हमारे बॉडी में कोई पैथोजन ना आ जाए, इससे बचने के लिए हमारा बॉडी का खुद का इम्यून सिस्टम है। ध्यान से सुनिएगा बच्चों, जैसे मान के चलिए कि अगर अपने देश के ही आर्मी पुलिस अगर हमारे ही खिलाफ हो जाए तो सरकार गिर जाएगी। अरे क्लियर बात है बच्चों। ठीक उसी तरह से अगर हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो हमारे ही खिलाफ एंटीबॉडी का फॉर्मेशन करने लगे तो क्या हो जाएगा बच्चे, बॉडी के अंदर खुद ही उसका इम्यून सिस्टम उसके अगेंस्ट हो गया है, और अगेंस्ट होकर के क्या बनाने लगा रे बच्चों, एंटीबॉडीज का फॉर्मेशन करने लगा। अच्छा, मेरा खुद का इम्यून सिस्टम, मेरा सेल्फ इम्यून सिस्टम मेरे ही खिलाफ हो गया, तो ऐसे डिजीज को बोलेंगे ऑटो इम्यून डिसऑर्डर। ऑटो का मतलब बच्चे सेल्फ, खुद का इम्यून सिस्टम मेरे ही खिलाफ हो गया। तो बच्चे खास बात ध्यान से, रूमेटॉइड अर्थराइटिस जो होता है बच्चे एक तरह का ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। क्या है बच्चों? Auto immune disorder, auto immune disorder. अरे क्लियर बात है बच्चों। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर का मतलब हमारा खुद का बॉडी हमारे ही खिलाफ क्या हो गया है बच्चों, एंटीबॉडी बनाने लगा। जरा सुनिएगा बच्चे, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, हमारी खुद की बॉडी ने क्या किया, बॉडी ने क्या बना दिया बच्चों, एंटीबॉडी। अच्छा, ये एंटीबॉडी क्या होता है? ये ऐसे केमिकल थे जो कल तक पैथोजन को किल करने के लिए काम आते थे, आज हमारे ही बॉडी के अंदर ये काम करेंगे। अरे क्लियर बात है।
बच्चे एंटीबॉडी अलग अलग तरह का होता है। जो एंटीबॉडी रूमेटॉइड अर्थराइटिस में बनेगा उसका नाम है बच्चे आईजीएम। क्या नाम है बच्चों? आईजीएम। तो कौन सा एंटीबॉडी बन जाएगा? आईजीएम। क्लियर बात है बच्चे? होता क्या है रूमेटॉइड अर्थराइटिस में, अभी थोड़ी देर में बात करने वाले हैं। चलिए बच्चों अब बात किया जाए ऑस्टियोआर्थराइटिस के बारे में। होता क्या है बच्चों, जैसे ये देखिए, ये हमारे बॉडी के अंदर ये नी वाले जगह को देखिए बच्चे, एक बोन ऊपर की तरफ फीमर वाला और एक नीचे की तरफ बोन। अरे क्लियर बात है बच्चे? यहां पे डायग्राम फिर से ड्रॉ करते हैं ताकि क्लियरिटी से समझ में आए, जरा देखेंगे बच्चे। ये वाला यहां पे ऊपर में एक बोन है और बच्चे एक नीचे में बोन है। होता क्या है बच्चों, इस बोन के ऊपर में, इस बोन के ऊपर में बच्चे कार्टिलेज लगा होता है। क्या लगा होता है बच्चों? कार्टिलेज, ताकि बोन आपस में एक दूसरे से क्या नहीं हो रहे बच्चे, टकराए नहीं, फ्रिक्शन ना हो। क्लियर बात है। लेकिन ऑस्टियोआर्थराइटिस के केस में ये जो कार्टिलेज है रे बच्चों, कार्टिलेज, ये कार्टिलेज क्या हो जाएंगे? कार्टिलेज का हो जाएगा बच्चे इरोजन, इरोजन हो जाएगा। और कार्टिलेज का इरोजन हो जाएगा तो क्या होगा बच्चों, ये दोनों बोन आपस में टकराएंगे, उससे क्या होगा? अनबियरेबल पेन होगा। क्या होगा बच्चे? पेन होने लगेगा, दर्द होने लगेगा, स्वेलिंग हो जाएगी। क्या हो जाएगा रे बच्चों? स्वेलिंग हो जाएगा, इन्फ्लामेशन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? इन्फ्लामेशन, इन्फ्लामेशन। इसको हम क्या नाम देंगे बच्चों? ऑस्टियोआर्थराइटिस। क्या नाम देंगे बच्चे? ऑस्टियोआर्थराइटिस। बच्चे अगला जो है गाउटी या फिर गाउट, गाउट अर्थराइटिस। बच्चे क्या होता है, एंकल वाले रीजन के पास बच्चे हमारे बॉडी के अंदर बच्चे हम जो फूड प्रोडक्ट खाते हैं ना, उसमें बच्चे यूरिक एसिड होता है और उस एसिड को हम क्या करते हैं, बॉडी से रिमूव करने लगते हैं। क्लियर बात है। लेकिन बच्चे ये यूरिक एसिड अगर एंकल वाले रीजन के आसपास में बच्चे एक्यूमुलेट हो जाए, जमा हो जाए, तो उसके कारण भी क्या होगा, पेन होगा। बोलते हैं ना कि यूरिक एसिड बढ़ गया। अरे क्लियर बात है बच्चों। तो डॉक्टर सजेस्ट करते हैं कि आपने कुछ डाइट में चेंज करिए, या फिर बच्चे यूरिक एसिड का एक्यूमुलेशन हो जाए, या फिर यूरिक एसिड को हम रिमूव ना कर पाए। तो ये गाउटी अर्थराइटिस किस कारण से होता है बच्चे? Due to, due to accumulation of, accumulation of, accumulation of किसका बच्चों? Accumulation of uric acid crystal, uric acid crystal.
अब बच्चे ये यूरिक एसिड का क्रिस्टल कहाँ देखने को मिलेगा? बच्चे ये ज्यादातर आपके एंकल वाले रीजन में मिलेगा। कहाँ पे? एंकल वाले रीजन में देखने को मिलेगा। बच्चे ये ज्यादातर कहाँ देखने को मिलेगा? एग्जाम्पल के लिए बता रहे बच्चे, नी के पास। ये कहाँ देखने को मिलेगा बच्चे? अपने हाथ के अंदर। कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या है कि रूमेटॉइड अर्थराइटिस हो गया है दोनों लिम्स में। अरे हमारा इम्यून सिस्टम हमारे अगेंस्ट में होगा तो क्या होगा बच्चों? दोनों जगह से होगा। आइए बच्चों इधर ध्यान से, बच्चे ये वाला देखिए इधर ध्यान से, एक डायग्राम के हेल्प से समझते हैं बच्चों। ये अर्थराइटिस का हमने तीन डायग्राम आपके लिए बनाया, जरा देखिए बच्चों, ये देख रहे हो आप, ये देखिए बच्चे इन्फ्लामेशन, बच्चे इधर देख पा रहे हैं आप, बच्चे ये कौन सा अर्थराइटिस हो गया? रूमेटॉइड अर्थराइटिस। इसीलिए बच्चे सीक्वेंस में लिखा है, जरा देखिए ये बच्चे बॉडी के अंदर मिलने वाला बोन है और बोन के ऊपर वाले सरफेस पे बच्चों क्या लगा हुआ है? कार्टिलेज। क्या लगा हुआ है बच्चों? कार्टिलेज। अब यही कार्टिलेज देखिए घिस गया ऑस्टियोआर्थराइटिस के केस में, तो पर्सन को क्या होगा? अनबियरेबल पेन होगा। क्या होगा रे बच्चों? अनबियरेबल पेन होने लग रहा है पर्सन को। बच्चे अगला देखा जाए गाउटी अर्थराइटिस। ये गाउटी अर्थराइटिस कहां देखने को मिल रहा है रे बच्चों? ये पैर वाले पास में। देखिए यहाँ पे बच्चे इन्फ्लामेशन इन्फ्लामेशन आपको देखने को मिल रहा है। क्लियर? तो बच्चे रूमेटॉइड हाथ के पास, ऑस्टियो नी के पास याद रख लेंगे बच्चों, और गाउटी कहां पे याद रखेंगे बच्चे? <coughs> सॉरी नी के पास नहीं बच्चे, ये हाँ नी के पास, और ये कहां पे हो जाएगा? एंकल के पास। चलिए बच्चों तो इधर देखा जाए, हमने लिखा है पीछे कि एंकल के पास देखा जाएगा गाउटी अर्थराइटिस। इसमें हमारा ही इम्यून सिस्टम हमारे खिलाफ क्या बनाने लगा? एंटीबॉडी बनाने लगा। चलिए बच्चे अब एक काम करते हैं ना, हाथ में बच्चे एक्चुअली आपको बताया था कि इस वाले जगह पे साइनोवियल ज्वाइंट होते हैं। जरा देखिए बच्चे इसको थोड़ा सा अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं किसको? रूमेटॉइड अर्थराइटिस को। आ जाइए बच्चों जरा समझिएगा पहले इस बात को। होता क्या है बच्चों, सपोज करिए ये आपके बॉडी में मिलने वाला ऊपर से आ रहा है एक बोन, ठीक है बच्चों। अब बच्चे फिर नीचे की तरफ से ये बच्चे ये रेज करते हैं पहले, ये नीचे की तरफ से क्या हो रहा है बच्चों, ये देखिए आपको एक बोन देखने को मिल रहा है। अरे क्लियर बात है, ये रहा अपना दूसरा बोन। होता क्या है बच्चों, यहां पे ऊपर में कार्टिलेज होगा, बोन के ऊपर में क्या देखने को मिलेगा रे बच्चों? कार्टिलेज। चलिए ड्रॉ करते हैं एक बारी बच्चे, ये रहा अपना कार्टिलेज। चलिए तो बच्चे ये रहा, इसके ऊपर में ये जो येलो कलर से बना रहा है बच्चे, ये क्या हो गया अपना कार्टिलेज हो गया। बच्चे इधर समझिएगा, ये वाला जो है ये क्या हो गया बच्चे? येलो कलर, ये कार्टिलेज हो गया। होता क्या है बच्चों, जरा देखिएगा, ध्यान से समझिएगा बच्चों। अब इस कार्टिलेज के बाद में बच्चे यहां पे देखेंगे होता क्या है कि अब फर्दर आपको इसके अराउंड में एक मेम्ब्रेन देखने को मिलेगी। क्या देखने को मिलेगी रे बच्चों? मेम्ब्रेन। देखेंगे ध्यान से बच्चों, ये रहा अपना एक मेम्ब्रेन, ये देखिए, ये बाहर में ऐसे, ये देखो, ये जो रेड कलर से बनाया बच्चे, ये जो रेड कलर से ड्रॉ किया इसको क्या नाम देंगे? इसी को नाम देते हैं बच्चे साइनोवियल मेम्ब्रेन। क्या नाम देंगे बच्चे? Synovial membrane. क्लियर बात है बच्चे? ये अपना हो गया साइनोवियल मेम्ब्रेन। बच्चे इसके अंदर साइनोवियल मेम्ब्रेन के अंदर में बच्चे यहां पे कुछ फ्लूइड प्रेजेंट होते हैं। क्या प्रेजेंट होते हैं बच्चों? फ्लूइड प्रेजेंट होते हैं। इस फ्लूइड को हम क्या नाम देंगे बच्चों? इस फ्लूइड को हम नाम देंगे, साइनोवियल मेम्ब्रेन के बीच में है तो क्या नाम देंगे बच्चों? Synovial fluid. क्या नाम हो जाएगा इनका? Synovial fluid. ये देखिए बच्चों, ये अंदर वाला, ये क्या हो गया? साइनोवियल, साइनोवियल फ्लूइड हो गया। क्लियर बात है बच्चों? तो साइनोवियल मेम्ब्रेन के अंदर में साइनोवियल फ्लूइड हो गया। जरा क्या बोला आपसे बच्चे कि हमारा इम्यून सिस्टम, कौन सा सिस्टम बच्चे? Immune system. इम्यून सिस्टम ने क्या बना दिया बच्चे? एंटीबॉडी बनाया। क्या बनाया बच्चों? एंटीबॉडी। एंटीबॉडी बनाया। और एंटीबॉडी बनाने के कारण ये एंटीबॉडी बच्चे साइनोवियल मेम्ब्रेन पर अटैक कर दिए। किस पे अटैक कर दिया रे बच्चे? साइनोवियल मेम्ब्रेन पे। अब बच्चे मेम्ब्रेन पे क्या कर दिया इसने? अटैक किया। और मेम्ब्रेन पे अटैक करने के कारण अब ये जो मेम्ब्रेन है ये कैसी हो गई बच्चे? थिक होती गई, मोटी होती गई ये मेम्ब्रेन। बच्चे मेम्ब्रेन जो है साइनोवियल मेम्ब्रेन थिक हो गई, मेम्ब्रेन मोटी होती जाएगी तो बताइए अंदर का फ्लूइड और ज्यादा एक्यूमुलेट होगा, जगह कम रहा है, फ्लूइड बढ़ रहा है, जिसके कारण प्रेशर बढ़ जाएगा। क्या बढ़ जाएगा रे बच्चों? प्रेशर। तो फ्लूइड बढ़ रहा है तो बोलेंगे क्या बच्चे? स्पेस कम हुआ, मेम्ब्रेन थिक हुआ, साइनोवियल फ्लूइड, साइनोवियल फ्लूइड क्या हो जाएगा बच्चों? इंक्रीज हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चे? साइनोवियल फ्लूइड इंक्रीज हो जाएगा। बच्चे साइनोवियल फ्लूइड के इंक्रीज होने के कारण बच्चे यहां पे प्रेशर बढ़ेगा। क्या होगा रे बच्चों? प्रेशर बढ़ेगा, प्रेशर प्रेशर क्या हो रहा है बच्चों? इंक्रीज हो रहा है, प्रेशर बढ़ रहा है। बच्चे प्रेशर बढ़ने के कारण स्वेलिंग होगी, इन्फ्लामेशन होगा, अनबियरेबल पेन होगा। अरे क्या हो जाएगा रे प्रेशर बढ़ने के कारण? पेन होगा बच्चे, इन्फ्लामेशन हो गया, स्वेलिंग हो गया। अरे क्लियर बात है बच्चों। और पर्सन को बहुत ज्यादा तकलीफ होगी, खुद का बॉडी खुद ही के खिलाफ हो गया बच्चे। इम्यून सिस्टम ने एंटीबॉडी बनाया और जो एंटीबॉडी बनाया बच्चे वो एंटीबॉडी है आईजीएम। बच्चे खास बात आईजीएम के बारे में, ये पेंटामेरिक एंटीबॉडी है। ये बॉडी में मिलने वाला जितने भी एंटीबॉडी है बच्चे उनमें सबसे बड़ा साइज अगर किसी एंटीबॉडी का है तो किसका है रे बच्चों? आईजीएम का। तो साइज छोटा कि बड़ा? तो बोला कि साइज तो भैया इस एंटीबॉडी का बड़ा होगा। बच्चे मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूं कि सबसे ज्यादा बॉडी में मिलने वाला एंटीबॉडी कौन है, आईजीएम। मैं आपसे ये कह रहा हूं कि सबसे बड़ी साइज में जो एंटीबॉडी है वो कौन है, आईजीएम। क्लियर बात समझ में आया बच्चों? तो ये एंटीबॉडी बढ़ा, अब एंटीबॉडी अटैक किया, एंटीबॉडी के अटैक करने के कारण साइनोवियल मेम्ब्रेन की थिकनेस क्या हो गई, बढ़ गई, फ्लूइड अंदर की तरफ बढ़ा, प्रेशर बढ़ा, पेन हो गया एंड क्या हो गया बच्चों, स्वेलिंग हो गया। बच्चे खास बात, ये जो साइनोवियल मेम्ब्रेन है ना, अब गुस्से के कारण एक सब्सटेंस को सिक्रीट करेगा, सिक्रीट करेगा रे बच्चों, सिक्रीट करेगा एक सब्सटेंस को, जिसको बोलते हैं बच्चे पैनस। क्या बोलते हैं? पैनस। ये जो पैनस है बच्चे, ये जा करके यहां पे जो कार्टिलेज है बच्चे, कार्टिलेज के पास चला जाएगा। अरे क्लियर बात है। तो ये पैनस कहां तक चला जाएगा बच्चे? कार्टिलेज के पास। अब बच्चे कार्टिलेज के पास जाएगा, जब हम चलेंगे प्रेशर बढ़ा हुआ है तो कार्टिलेज का क्या हो जाएगा, इरोजन। अब बच्चे कार्टिलेज छिल जाएंगे, कार्टिलेज के छिलने के बाद बच्चे कार्टिलेज में ही हो जाएगा ऑसिफिकेशन। क्या हो जाएगा? ऑसिफिकेशन, बोनी स्ट्रक्चर बन जाएगा। क्लियर बात है बच्चों? ऑसिफिकेशन हो गया बच्चे। ज्वाइंट जो अच्छे से घूम रहा था फ्लूइड के कारण, अब ये घूम नहीं पाएगा, यहां पे मूवमेंट लॉक हो जाएगी बच्चे। तो ज्वाइंट कैसा हो जाएगा रे बच्चों? इमूवेबल। कैसा हो जाएगा? इमूवेबल ज्वाइंट। क्लियर बात है बच्चों? तो ये बच्चे क्लास ट्वेल्थ की कुछ बात थी जो हमने आपको एक ही साथ पढ़ा दिया। अरे क्लियर बात है, ताकि वहां पे अपने आप को दिक्कत नहीं हो। क्लियर बात है बच्चों? तो चलिए बच्चे, ये रहा हमारा कौन सा, ये रहा हमारा रिमोटॉइड अर्थराइटिस का डिटेल डिस्क्रिप्शन। बच्चे ये देख पा रहे हैं। बच्चे खास बात क्या रखेंगे, ये ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। क्या बात है बच्चों?
Auto immune disorder, auto immune disorder. बच्चे सुनिएगा ध्यान से, एग्जामिनर क्वेश्चन बदलेगा, पूछेगा आपसे कि अर्थराइटिस कैसा बीमारी है, क्या ये ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है? तो बोलेंगे ना भैया, ये तो ऑटो इम्यून नहीं है, ये तो एक रोग है। क्या है रे बच्चों? डिजीज है। <laughs> क्या है? डिजीज है। <coughs> चलिए बच्चे, तो ये क्या है? एक डिजीज। बच्चे क्यों हमने इसको डिजीज ही बोला, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर क्यों नहीं बोला? क्योंकि बच्चे सिर्फ और सिर्फ rheumatoid arthritis auto immune disorder है, ये दोनों तो बच्चे एक नॉर्मल बीमारी है, इसलिए अर्थराइटिस को क्या टिक करेंगे बच्चे? डिजीज। ये भी क्या हो गया? एक बीमारी है, डिसीज। अरे क्लियर बात है बच्चों। अगला ये भी क्या है रे बच्चों? डिजीज है, डिसीज। अरे क्लियर बात है। तो बच्चे ये हमने अर्थराइटिस के बारे में पूरी कहानी पढ़ ली, क्लियर बात है। तो आइए बच्चे इस स्लाइड को एक बार देखें, फिर अगली स्लाइड को देखें। अब बच्चे हम एक और डिजीज को पढ़ते हैं जो बोन से रिलेटेड है, जिसका नाम है बच्चे ऑस्टियोपोरोसिस। क्या नाम है बच्चे? ऑस्टियोपोरोसिस। बच्चे इसका डिटेल्ड <clears throat> पोरोसिस, ऑस्टियोपोरोसिस। बच्चे ऑस्टियोपोरोसिस का मतलब क्या होता है? सिंपल सी बात है बच्चे, ये एज से रिलेटेड डिजीज है। किससे रिलेटेड डिजीज है बच्चे? Age related. तो पहला नंबर बात बच्चे ये है age related, age related, age related disease. किसके रिलेटेड डिजीज है बच्चों? Age related disease. बच्चे इसमें होता क्या है, धीरे धीरे बोन की डेंसिटी घट जाती है। बोन की क्या हो जाएगी बच्चे? बोन की डेंसिटी, डेंसिटी क्या हो जाएगी? डिक्रीज हो जाएगी। जैसे जैसे एज बढ़ेगा, जैसे जैसे बच्चों एज बढ़ेगा, एज बढ़ने से बोन की डेंसिटी क्या हो जाएगी बच्चों? घट जाएगी। बोन पतला होने लगेगा, बोन पतला होगा, बोन का डीकैल्सिफिकेशन होगा बच्चों। और ये ज्यादातर देखा गया है बच्चे, यूजुअली, यूजुअली कहां देखा गया है बच्चों? यूजुअली ये फीमेल के अंदर लिखा हुआ है, फीमेल के अंदर देखा गया बच्चे, फीमेल में। अच्छा फीमेल में क्यों देखा गया है बच्चे? खास बात, जैसे जैसे फीमेल का एज बढ़ता है, एज बढ़ता है तो एस्ट्रोजन का लेवल, फीमेल के अंदर एस्ट्रोजन का लेवल क्या होता है रे बच्चे? डिक्रीज होता है। फॉलिकल का डेवलपमेंट नहीं हो रहा है मेनोपॉज के बाद, तो बच्चे एस्ट्रोजन का लेवल घटेगा, एज बढ़ रहा है, बोन की डेंसिटी घट रही है। ऑस्टियोपोरोसिस यूजुअली कहां देखा गया बच्चों? फीमेल में। तो इसी के साथ साथ बच्चे बोन से रिलेटेड सारी कहानी हमने पढ़ ली। और बच्चे टाइप्स ऑफ बोन जो है आपने एनिमल टिश्यू के अंदर पढ़ा होगा। अरे क्लियर बात है बच्चों। तो चलिए बच्चों हमने ऑस्टियोपोरोसिस को देख लिया था। अब बच्चे एक डायग्राम के हेल्प से ऑस्टियोपोरोसिस को समझते हैं। ये देखिए बच्चे एक हेल्दी बोन दे रखा है, यहाँ पे देखिए बच्चे डेंसिटी देखिए बोन की, ये ज्यादा कॉम्पैक्ट नजर आ रहा होगा। यहाँ पे देखिए बच्चों डेंसिटी घट रही है। और बच्चे ऐसा क्यों हो रहा है? बच्चे ये एस्ट्रोजन के कमी के कारण हो रहा है। तो बच्चे ऐसा क्या होता है अक्सर कि घर में कभी मम्मी, बहन, अरे क्लियर बात है, कोई फीमेल बोलती है कि बॉडी में पेन हो रहा है, जिनका एज ज्यादा हो गया है बच्चों, तो लोग क्या कह देते हैं, अरे बहाना बना रही है बच्चे। ऐसा नहीं होता है, ये साइंटिफिकली प्रूवन बात है कि जैसे ही फीमेल में मोनोपॉज लगता है बच्चों, उनके बॉडी के अंदर डीकैल्सिफिकेशन होने लगता है बोन का, बोन की डेंसिटी घटती है बच्चे, इस कारण से उनको पेन आता है। और बच्चे इससे ज्यादा बोन जो है उसके टूटने के भी चांसेस ज्यादा हो जाते हैं, फ्रैक्चर का भी चांस कंपेरेटिवली फीमेल के अंदर ज्यादा हो जाता है बच्चे एज कंपेयर टू मेल। तो चलिए बच्चों यही तक रहा अपना कहानी। अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर बच्चों, तब तक के लिए बच्चे हैप्पी लर्निंग, ठीक है बच्चों।